अस्लाम अलेकूम, और वाचिंग दार अफिर वाजबासी यूट्यूब चेनल, तोधे माई टापटीज है, जो के आपकी देशन का मतायन करते हैं, आपकी मंजिल का बताती है, इनसान उस वकद अपनी मंजिल हासिल कर सकता है, जिस वकद उसके पास एक रिलाइबल, एक फिक्स्ट, एक डिटर्मनेबल कोल मुझूद हो, तो एक विलर इनसान जिस शेक्स ने कभी शिकस का मूँ न देखा हो, जिसको कभी शिकस से जड़ना होता हो, यह जो चाहता है कि श उसकी उसकी जिन्दगी में हार ना है, तो वो शक्स क्या करेगा, वो किसी भी काम को करने से पहले अपना एक गोल सेट कर लेगा, सेकिंड पाइंट अगर आप सेक्सित चाहते हैं तो, सेकिंड पाइंट इस इस चीज़ को समझने के लिए, अपसेक्ल्स, क्या रिकावटे हैं, क्या मुश्किलात हैं, क्या इम्बिग्विटीज हैं, या आपको आपकी डिस्टिनेशन से रोकने वाली, वो कौन सी ऐसी चीज़े हैं, जिन की वज़़ा से आपका गोल जो है, वो तात्तुल का शकार है, या वो थोड़ा सा, आप तो पास्ट फेलियर्स हैं, उन पर भी जो है, वो अपने नजर रखनी है, ताकि जिस वगत आप अपनी प्रिवियस नाकामियों को जो है, वो अपने जेन में रखेंगे, मुश्किलात को, प्रॉब्लम्स को, तो इन्शालला फिर भी आप अपने गोल को इसी हग तक जो है, वो अचीव करने में कम्याब हो जाएंगे, तीसा पाइंट जो मैं समझता हूँ, यहां पर बड़ा इंपार्टन रोल प्ले करता है, वो यह है, कि आपकी ठिंकिंग जो है, वो पाजिटिव होने से यह, बसल आप अपने माइंड में ऐसी, जो है, वो किलियर पिक्चर आप जो है, उड़ा करें, कि मैं इन्शालला हर सूर्फ जो है, वो इन गोल्स को अचीव करने में कम्याब हो जाएंगा, जब आपका दुमाग आपकी बॉड़ी के साथ जो है, वो रियक्ट करेगा, तो यकीनां गोल हासिल करना आपके लिए को मुश्किल नहीं होगा, जब इन इस काम को इन्शालला करूंगा या कर लूँगा, तो एक वकद आता है कि फिर जो है, वो कम्याबी उसके कदम चूम लेती है, तो क्लियर पिक्चर होनी चाहिए आपके माइंड में किसी भी काम को करने से पहले, नेक्स पैंट ये है, कि आप सबसे पहले अपने माइंड को क कुलियर क्लियर करें, कि आपका और उनका कंपारिजन नहीं है, मेंभी उन्हें उन्हें उस चीज़ के लिए जो सूटिबल सुटिबल टाइम हो, वो सकत lookout, वो सकता है वो गलट डिरेक्शन में चले गए हो, वो सकता है उनके पास मुस्तकिल गोल नहीं मूजूद था तो ऐ इसा मुम्किन नहीं है, एक ही वक्त में एक ही चीज को स्टार्ट करने वाले दो लोगों में से एक कम्याब हो जाता है और दूसा नाकाम हो जाता है, तो मैं समझता हूँ कम्याबी और नाकामी का तल्लुक, नो डाउट के हाड़ वर्क पे जरूर डिपेंड करता है, लेकिन ह हाड़ वर के साथ-साथ जिस चीज पर ये सबसे ज्यादा डिपेंड करता हूँ, वो आपके अपने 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 सिल्फ कविडेंस है। कि आपको अपने के कितना जिएदा इसल्फ कॉन्ट होंगें, इतना ज्यादा जो होगाँ अपका गोल असानी से अचीव होगाँ, तो अपने आपको जो self-doubt सें उन से बिलकर clear कर दें कि जो है वो success में किसी आप तक जो है वो बेतरी आ सकती है एक और बड़ा important point है embrace the challenge मैं समझता हूँ कि किसी भी बड़ी मोहिम को जो है वो achieve करने के लिए आपकी सोच भी बड़ी होनी चाहिए खुशी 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 चैलेंज को कुबूल करें कोई भी नहीं करता तो जरूरी नहीं है कि कोई नहीं करता तो मैं भी ना करूँ अगर मैं समझता हूँ क pragmatic है और इसकी कैपिबिलिटीज रहना कर कि आपका मौटिव उस Majesty से और वह को आउट बीनिता नहीं मीज़ा कुछता है तो मुझे जारों उस चैलिज को लेना चाहिए उस चैलिज़ को अपना life का मौटव बनाना चाहिए और उस माटिव को प्रेक्ट जो है वो उससे आउटपुट भी दिखाना चाहिए तो मैं समझता हूँ जिस चीज को आप खुशी से करेंगी याद रखिएगा एक काम है उस पर आपकी ग्रिप है लेकिन आप उसे नराज़गी से या किसी के कहने से या भाई फोर्स करते हैं जैसे एक सर बच्ची है मैंने से पूछा जाता है कि आपकी सब्सेक्ट सेलेक्शन किस स्पेस पे है आप क्या करना चाहरें तो वो बचैरे कोई उसका जो है रिजनेबल अंसर नहीं दे सकते हैं बलकि वो होता क्या है वो होता यह है कि पैरेंट्स की प्रेशर की वज़ज़े से आपना पूरा नाइफ य के लिए रेडिने इस से भी सेक्सेस में बहुत ज्यादा आपको फाइदा हो सकता है। जो है वो यह है कि आपने वर्ल्ड को यह गोल्स अचीव करके यह चीज बतानी है कि I can do it. मैं कर सकता हूँ. मैं यह कहता हूँ कि आप नहीं कर सकता है, यह हर शेक्स कर सकता है. जो यह कहता है कि मैं अपने आपको इस काबिल समझता हूँ कि जो मुझे एसाइनमेंट दी गई है, जो मुझे जो क्या कहते हैं कि प्रॉजेक्ट दिया गया है यह जो मुझे जो एक मिश्न दिया गया है, मैं अपनी मुकंमल, मुझे अपनी परसिनलिटी पर इतना confidence है हैं जिन की वज़ा से आप जो है वो एक failure से एक success की तरफ चला जाना शुरू कर देते हैं तो ज़रूरी है कि आप जो है वो हमेशा failure की list में ना रहें अपने आप को boost करें अपनी सलाहियतों को अपनी skills को और सबसे बढ़ कर अपनी सोच को और एक goal अपना मतेयन करें लाइफ के लिए इन्शालला जब आप उसके लिए 10 years 12 years 15 years 20 years even जो है वो दिल लगा कर मेनत करेंगे तो इन्शालला वो destination जो आपने 20 साल पहले सोची होगी वो एक दिन आपको मिलेगी और वो उस वकर जो आपको खुशी होगी वो सिरफ आप जानते हैं और आपका अल्ला जानता है और आप जब वो feeling किसी के सामने शो करेंगे तो में भी आप वो शो ना कर सके लेकिन आप बड़े खुश होगे क्यों क्यों कि आपने उसके लिए बहुत ज्यादा मेनत की होगी उमीद आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी मेरे चैनल सदार हकनवाज अबासी को सबस्क्राइब कर दें और बल आइकन को प्रेस कर दें आने वाले वक्त में इससे भी बेतर मोटिवेशनल स्टोरी आपके लिए या मोटिवेशनल जो है वो लेक्शर होंगे जिस से आपके बच्चे या आपके दोस्त वगरा आ आपके मिलने वालों की जो है वो लाइफ को चैन्ज करने में हल्फूल होंगे थैंक्स वार वाचिए